नमस्कार बहनों, poshan tracker ऐप में एक नई अपडेट आई थी 19.7, जो 1 नवंबर को ही अपडेट आई थी। उस अपडेट में एक नया फीचर ऐड किया गया था THR और HCM भरने को लेकर, जो कि 7 तारीख तक ही डेट है। तो आप लोगों के पास 2 दिन का समय बचा हुआ है। इस 2 दिनों में आप लोगों को poshan tracker ऐप में जो भी लाभार्थी हैं, जिनको हम लोग THR या HCM नहीं दिए हैं, उनकी एंट्री हमें 7 तारीख से पहले कर लेनी है। कैसे करनी है चलिए हम आपको बताते हैं। और इससे रिलेटेड काफ़ी सारी बहनों का कमेंट आ रहा है कि यहाँ पे जो बच्चे का या जो लाभार्थी का हम THR भर रहे हैं वो हमें 0 शो कर रहा है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, चलिए उसके बारे में भी जानते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग लास्ट तक देख लीजिएगा। और अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे poshan tracker ऐप 19.7 को अपडेट कर लिया है। अगर आपने इसको अपडेट नहीं किया है तो अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक नया फीचर देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आप लोगों को अक्टूबर महीने का जो THR है उसको भरने का ऑप्शन यहाँ पे दिया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम इस ऑप्शन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रेग्नेंट वुमेन, लैक्टेटिंग मदर और 6 मंथ से 3 इयर्स के बच्चे और 3 ईयर से 6 ईयर के बच्चों की कैटेगरी खुल के आ जा रही है। तो यहाँ पे हमें THR और HCM किनको किनको भरना है पहले ये समझ लेते हैं। THR हम यहाँ पे देंगे प्रेग्नेंट वुमेन, लैक्टेटिंग मदर और 6 मंथ से 3 इयर्स के बच्चे को हम लोग THR देते हैं। यहाँ पे जो 3 ईयर से 6 ईयर के बच्चे हैं इनको हम लोग HCM देते हैं। तो HCM जब भी आप लोग देंगे यहाँ पे 3 ईयर से 6 ईयर के बच्चे वाले को यहाँ पे HCM देंगे, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे प्रेग्नेंट वुमेन की कैटेगरी को ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ बेसिकली ध्यान देनी है। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि अगर आप किसी भी एक लाभार्थी की कैटेगरी को ओपन करते हैं, जैसे गर्भवती, धात्री या जो भी बच्चों की कैटेगरी आप एक बार ओपन करते हैं, तो आपको ये जो फॉर्म है एक ही बार में सबमिट करना है। फिर से सुन लीजिएगा, आपको ये फॉर्म जो है एक ही बार में सबमिट करना है। ऐसा नहीं कि आप एक बच्चे का या एक लाभार्थी के यहाँ पे 25 डेज़ का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट करके यहाँ पे सबमिट कर देंगी और फिर यहाँ पे दोबारा आना चाहेंगी तो आप यहाँ पे नहीं आ पाएंगी। इसीलिए आप लोगों को यहाँ पे जितने भी लाभार्थी या जितने भी बच्चे दिख रहे हैं सभी में आप लोगों को एक ही बार सिलेक्ट करना है 25 डेज। उसके बाद एक ही बार में आपको यहाँ पे सबमिट करना है। इस चीज़ का आप लोग बेसिकली ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे नीचे नोट में पढ़ सकते हैं, लिखा गया है this form can only be used once, so please double check your entries before submitting them. ये कह रहा है कि आप लोग इसको एक बार चेक कर लें कि जितने भी लाभार्थी हैं उनको एक ही बार में आप लोगों को THR देना है। तो इस प्रकार से आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ के यहाँ पे जो भी कंडीशन है उसके बाद ही फॉर्म को सबमिट करना है, ठीक है। अब इसमें कंडीशन क्या आ रही है कि कई सारी सेविका बहनों का कमेंट आ रहा है कि यहाँ पे जब हम 25 दिनों की संख्या डाल रहे हैं तो सबमिट करने के बाद यहाँ पे जो THR का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे 0 डेज ही दिखा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए बेसिकली आप लोगों को इसमें करना क्या है, आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है। फॉर्म सबमिट करने के 24 आवर्स के बाद आप लोग यहाँ पे चेक करेंगे तो आपका जो ये 25 डेज़ का ऑप्शन है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। बेसिकली यहाँ पे थोड़ी सर्वर की प्रॉब्लम के चलते आप लोगों को यहाँ पे ज़ीरो देखने को मिल रही है, ठीक है। बाकी आप लोगों को टेंशन नहीं लेनी है। आप लोगों को यहाँ पे जो भी 25 डेज़ का ऑप्शन है वो सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे सबमिट कर दीजिए। बाकी आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आपका सर्वर पे अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे करना है। चलिए यहाँ पे सभी लोगों को हम 25 डेज़ के लिए THR दे देते हैं। यहाँ पे सभी को 25 डेज़ सिलेक्ट कर लिया है। करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। बेसिकली मैं यहाँ पे सबमिट करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि अभी बिहार में जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पे हड़ताल चल रही है मानदेय को लेकर, तो इसीलिए अभी कोई भी काम नहीं किया जा रहा है। तो यहाँ पे मैं सबमिट करके आप लोगों को नहीं दिखाऊंगा। जहाँ भी आप लोग poshan tracker ऐप का काम शुरू है, जहाँ भी काम हो रहा है, आप लोग यहाँ पे क्लिक करके सबमिट कर लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ से बैक होंगे और यहाँ पे जो लैक्टेटिंग मदर की कैटेगरी है उसको ओपन करेंगे। इसमें भी आप लोगों को 25 25 सभी लाभार्थियों को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट कर लेना है। फिर यहाँ पे बच्चों वाली जो कैटेगरी है यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद भी यहाँ पे जो बच्चों की कैटेगरी है जिनको हम लोग THR देते हैं उन पे भी हमें 25 डेज सिलेक्ट करनी है और यहाँ पे आके सबमिट कर देनी है, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग कर लीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे जो 3 से 6 वर्ष के बच्चे हैं जिनको हम लोग HCM देते हैं उनकी कैटेगरी को ओपन करेंगे और यहाँ पे हमें THR वाले पे क्लिक नहीं करना है, यहाँ पे हमें HCM वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे 25 डेज़ के लिए हम HCM भी देते हैं, या आप लोग को जितना दिन के लिए गर्म पका भोजन दिया जाता है बच्चों को उतने दिन की संख्या आपको यहाँ पे डालनी है और डालने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देनी है। तो इस प्रकार से जो आप लोगों को ये नया फीचर दिया गया है जिसमें कि पिछले मंथ का जो THR और HCM है वो आप लोग यहाँ से भर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। और यदि आप लोगों को poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो जिस पे प्रॉपर वीडियो बनानी हो तो उसके लिए आप कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से वो चीज़ समझाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।